हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे अध्याय दो का चौथा क्वेश्चन, जिसमें हम देखेंगे कि अम्ल जो है, जो स्वाद में खट्टे होते हैं, वो धातु के साथ कैसे अभिक्रिया करते हैं और क्या बनता है, और जो क्षारक होते हैं वो धातु के साथ कैसे अभिक्रिया करते हैं और क्या बनता है। धातु में जैसे जिंक हो गया, मैंगनीज हो गया, ये कई प्रकार की धातुएँ हैं। तो धातु के साथ अम्ल और क्षारक का क्या बिहेवियर होता है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अम्ल की क्रिया और धातु के साथ कराना है। अभी क्षारक को थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं, पहले अम्ल और धातु को समझते हैं। तो हेडिंग लगाएंगे, अम्ल की धातु के साथ क्रिया। तो ये प्रयोगशाला में किया जाता है और अम्ल की धातु से क्रिया कैसे कराई जाती है प्रयोगशाला में, वो हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले हम एक परखनली लेंगे और ये गिर ना जाए इसलिए हम इसमें स्टैंड लगा देंगे। तो इस तरीके से हमने स्टैंड लगा दिया। अब इस परखनली में हम यहाँ पे अम्ल ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम अम्ल भर लेते हैं, कोई भी अम्ल हो सकता है, जैसे एच सी एल अम्ल, H N O three, H two S O four. तो अलग-अलग अम्लों के साथ हम धातुओं की क्रिया से समझेंगे कि जब अम्ल धातु के साथ में क्रिया करता है तो क्या रिएक्शन होता है और क्या बनता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने अम्ल भर दिया, ये देख लो यहाँ तक भर दिया पूरी परख नली में, इतनी बस खाली है। और यहाँ पे हमने ये अम्ल भर दिया है। अब अम्ल मान लेते हैं कि ये एच सी एल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अब अम्ल भरने के बाद इसमें हमने क्या कर दिया, अम्ल चूँकि कहीं ना कहीं से तो भरा जाएगा, तो यहाँ पे एक नली के द्वारा भरा जाता है, तो वो नली हम यहाँ पे बना देते हैं। ये देखो, ये नली, इस नली के माध्यम से बाकी ये बंद रहती है परख नली, और जो गैस वगैरह बनेगी वो निकलने के लिए एक, एक और बना देते हैं यहाँ पे नली। ये देखो, एक नली और बना देते हैं जहाँ से गैस वगैरह निकल सके, और इसका जो है आ, उस गैस को एक जगह एकत्रित करने के लिए इसको यहाँ से मोड़ देते हैं। आप देख पा रहे होंगे। इस तरीके से इसमें से जो गैस है वो यहाँ से जो भी बनेगी वो यहाँ से सीधे यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, अब बाकी को बंद कर देते हैं। बाकी ये जो है नली, परख नली का रास्ता बंद हुआ रहता है, मतलब बाहर की एयर अंदर नहीं आ सकती, अंदर की एयर बाहर नहीं जा सकती।
ठीक है, तो ये बाकी नली बंद है। यहाँ से अम्ल डाल दिया जाता है, यहाँ पे थिसिल फनल टाइप रहता है, ये देखो, तो यहाँ से इसमें अम्ल भर दिया जाता है धीरे धीरे, इसमें यहाँ से इस तरीके से भर गया ये। अब अम्ल की क्रिया किसी धातु के साथ में करानी है तो धातु यहाँ पे हम जिंक ले लेते हैं और जिंक के छोटे-छोटे टुकड़े इस एच सी एल अम्ल में जो पीले कलर का होता है इसमें डाल देते हैं। ये जिंक के टुकड़े हमने कुछ डाल दिए इसमें, ठीक है। तो ये जिंक के टुकड़े हैं, ये एच सी एल अम्ल है। तो रिएक्शन, तो रिएक्शन कुछ इस प्रकार हो सकती है। सबसे पहले तो ये जिंक के टुकड़े हैं, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं जिंक के टुकड़े। अब देखो, जब भी अम्ल किसी धातु के साथ में क्रिया करेगा तो देखो यहाँ पे हम लिखते हैं अम्ल, तो रिएक्शन देखते हैं क्या होगी, पहले हिंदी में ताकि समझ में आए। जब अम्ल किसी धातु के साथ में क्रिया करेगा, प्लस धातु इसके साथ में क्रिया करेगा, तो कोई एक लवण बनेगा। पहली बात तो ये है कि कोई लवण बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस। ये कॉमन रिएक्शन है जो आपको पता होनी चाहिए, लैब की नॉलेज है। अगर आप लैब में प्रयोग करोगे तो यही स्टेटमेंट आप निकाल के बाहर लाओगे कि जब भी अम्ल के साथ कोई धातु रिएक्ट करती है तो लवण बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस बनती है। अब देखो कैसे, इस एग्जाम्पल के साथ में समझ लो। अम्ल के स्थान पर हमने क्या लिया है बताओ, क्या आप बता सकते हैं अम्ल की जगह पर हमने क्या लिया है? Hydrochloric acid. तो अम्ल के नीचे क्या लिखो, हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्लस, ये बताओ धातु के स्थान पर हमने क्या लिया है, जिंक। तो यहाँ पे ले लो जिंक, तीर का चिन्ह लगा लो। लवण, लवण बनेगा देखो कैसे, जिंक क्लोरीन के साथ में रिएक्ट कर जाएगा तो जिंक क्लोराइड ऐसे तो लिखा नहीं जाता, जिंक क्लोराइड लिखा जाता है Z N C L two, क्योंकि जेड एन पर दो प्लस होते हैं और क्लोरीन पर एक माइनस, तो दो क्लोरीन को आना पड़ेगा एक जिंक के साथ में, तभी वो दो प्लस दो माइनस बराबर होंगे, ठीक है। और प्लस हाइड्रोजन गैस कैसे लिखी जाती है, एच टू गैस, ये हाइड्रोजन गैस लिखा है ना, हाइड्रोजन गैस। अब इसको बैलेंस करोगे तो दो क्लोरीन यहाँ पे हैं और दो हाइड्रोजन यहाँ पे हैं, तो दो क्लोरीन और दो हाइड्रोजन बनाना है, इसलिए दो का गुणा कर दो, जिंक तो अकेला ही है, तो ये बैलेंस हो जाएगी।
तो इसका मतलब है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जब जिंक के साथ रिएक्ट करता है तो Z N C L two, ये क्या है, एक लवण है और हाइड्रोजन गैस बनती है। लेकिन हमें पता कैसे चला कि ये हाइड्रोजन गैस है? तो इसके लिए हम यहाँ पे एक व्यवस्था करते हैं। अब वो क्या व्यवस्था करते हैं इसको ध्यान से समझो। जो हाइड्रोजन गैस आ रही है ये इस नली के माध्यम से आएगी, लेकिन साइंटिस्ट लोगों को पता कैसे चला कि ये हाइड्रोजन गैस है? या आप लैब में प्रयोग करोगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि हाइड्रोजन गैस है? तो क्या होगा, ये जो हाइड्रोजन गैस आ रही है इसको साबुन के पानी में हम लेकर आते हैं। तो यहाँ पे एक कंटेनर रखते हैं जो साब जिसमें साबुन का पानी रखा होता है। ये हमने कंटेनर रख दिया, इसमें क्या है, साबुन का पानी है। यहाँ पे हम लिख भी सकते हैं कि ये साबुन का पानी है। अब जैसे ही हाइड्रोजन गैस इस साबुन के पानी में आएगी तो बुलबुले बनेंगे, बनेंगे कि नहीं? तो ये यहाँ पे बुलबुले बनना स्टार्ट होंगे और ये बुलबुले धीरे धीरे इस तरीके से हवा में आएंगे। हाइड्रोजन गैस से भरे हुए हैं ये बुलबुले और ये हवा में आएंगे इस तरीके से। तो अगर हम इन बुलबुलों के सामने कोई जलती हुई मोमबत्ती लेकर आएंगे, ध्यान से समझना क्योंकि यहाँ से कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे जलती हुई मोमबत्ती या जलती हुई तीली लेकर आएंगे तो ये फट की आवाज़ के साथ में फूटेंगे। तो इससे पता चलता है कि ये हाइड्रोजन गैस है जो बुलबुलों के अंदर भरी हुई है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से हाइड्रोजन गैस हमें प्राप्त हुई थी, तो इसलिए जलती हुई तीली या जलती हुई मोमबत्ती जब इनके पास लाएंगे तो ये फट-फट की आवाज़ के साथ फूटते हैं। तो ये साबुन के पानी यहाँ पे हम लेंगे जिससे हाइड्रोजन गैस यहाँ पे आएगी और ये ऊपर। तो कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जब अम्ल की क्रिया धातु से कराई जाती है तो हमें पता कैसे चलता है कि वो हाइड्रोजन गैस है, तो बनी हुई गैस हाइड्रोजन गैस है, आप यह पता कैसे करोगे? तो आपको लिख देना है कि हम जलती हुई मोमबत्ती उसके पास ले जाएंगे तो एक फट-फट की आवाज़ आती है और इससे हमें पता चलता है कि ये हाइड्रोजन गैस है, क्योंकि हाइड्रोजन गैस अत्यंत ज्वलनशील है तो फट की आवाज़ के साथ वो जलती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या एच सी एल अम्ल के साथ ही ये पॉसिबल है? तो आंसर है नहीं, एच सी एल अम्ल के साथ पॉसिबल नहीं है। मतलब और भी ऐसे हैं, एक ही अकेला अम्ल नहीं है जिससे ये लवण और हाइड्रोजन गैस बनती है। मैं आपको एक और एग्जाम्पल लेता हूँ। जैसे अगर आप यहाँ पे एच सी एल की जगह पर एच एन ओ थ्री ले लेते, ये देखो एच एन ओ थ्री यानी नाइट्रिक अम्ल, तो नाइट्रिक अम्ल की क्रिया यदि जिंक से कराते तो भी हाइड्रोजन गैस बनती, तो यहाँ पे प्लस में एच टू लिखते, लेकिन दो हाइड्रोजन है, बैलेंस करो, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, दो का गुणा करोगे तो Z N N O three का होल ट्वाइज बनता, क्योंकि जेड एन बचा और एन ओ थ्री बचा, एन ओ थ्री, लेकिन ये दो बार बचा क्योंकि दो का गुणा है तो एन ओ थ्री का होल ट्वाइज यहाँ पे कर लोगे तो Z N N O three का whole twice plus H two, एक रिएक्शन है ये हो जाती। तो ये भी क्या है, एक प्रकार का लवण है, जिंक का ही।
अब क्या दो ही अम्ल हैं जिनसे हम धातु से क्रिया कराएँगे तो लवण और हाइड्रोजन बनता है? आंसर है नहीं, और भी है। जैसे कि एसिटिक अम्ल भी हम यहाँ पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे यदि हम एसिटिक अम्ल लेंगे C H three C double O H, अगर इसकी क्रिया जिंक से कराएँगे यानी जिंक धातु से, धातुएँ ज़रूरी नहीं है सभी धातुओं के साथ ऐसी रिएक्शन नहीं होती, लेकिन कुछ धातुएँ जिनके साथ ये रिएक्शन होती है। अभी हम जिंक के साथ में समझ रहे हैं और जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएँगे सब चीज़ें क्लियर होती जाएँगी। तो हाइड्रोजन गैस तो बनती ही है एच टू, तो दो हाइड्रोजन बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे तो चार हाइड्रोजन, तीन और एक चार हाइड्रोजन है, है कि नहीं है? तो हमें क्या करना होगा इसके साथ साथ यहाँ पे ये वाला जो एच प्लस है और ये सारा तो माइनस में टूटता है, तो ये प्लस वाला ही हाइड्रोजन बनाएगा, माइनस वाला नहीं। तो इसलिए हमें प्लस वाला तो एक ही है, इसलिए दो का गुणा कर दो तो दो हाइड्रोजन हो गए, और जेड एन के साथ में ये पूरा माइनस वाला आ जाएगा, जेड एन के साथ में C H three C double O minus का होल ट्वाइज लगेगा क्योंकि जेड एन पर दो प्लस है और C H three C double O minus पर एक माइनस होता है, ठीक है। तो इसलिए दो बार आ गया, तो दो माइनस और दो प्लस। वैसे भी यहाँ पे दो ही बच रहे थे, आप देखिए C H three C double O और ये दो, तो ये हाइड्रोजन गैस आपको मिलेगी। तो ये अम्ल हो गया। और भी आप ले सकते हैं जैसे कि H two S O four. तो अगर आप H two S O four की क्रिया यानी कि तेजाब की क्रिया जिंक से कराएँगे तो भी यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, हाइड्रोजन गैस ही मिलेगी। तो हाइड्रोजन गैस यहाँ पे और Z N S O four बन जाएगा। ये देखो Z N S O four बन गया, तो जेड एन एस ओ, ये लवण बन गया Z N S O four. और जो भी लवण बनता है वो नीचे तली में यहाँ पे बैठ जाता है और हाइड्रोजन गैस उड़ जाती है। तो यहाँ पे साबुन के पानी में गई तो डुबकी लगाई उसने, तो वहाँ पे बुलबुले बने, बुलबुले बने तो उसको हमने फोड़ा मोमबत्ती से, तो फट की आवाज़ आई। उससे हमें पता चला कि यार ये तो हाइड्रोजन गैस है क्योंकि अत्यंत ज्वलनशील है इसलिए आवाज़ के साथ जल रही है। तो ये बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि अम्ल जब धातु के साथ में रिएक्ट करेगी तो लवण और हाइड्रोजन बनेगी। ये याद रखना, यदि आप केमिस्ट्री को डीपली समझना चाहते हो तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि कब अम्ल धातु के साथ रिएक्ट करता है और करता है तो क्या-क्या बनता है और कौन-कौन अम्ल के साथ। ये सारी रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ये सारा का सारा चित्र बना के आपको नोट्स में लिखना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, अम्ल की हमने धातु के साथ, अब क्षारक की धातु के साथ पढ़ेंगे, उसके पहले आप नोट कर लो अम्ल की धातु के साथ क्रिया का ये जो चित्र है ये आप बना सकते हैं, ये आपकी बुक में भी दिया गया है, नोट्स में भी खुद से बना सकते हो, खुद से प्रैक्टिस करना सीखो। और ये जो है मेन रिएक्शन है। अब इसकी भाषा लिखना यदि आपको यदि लिखना है तो आप लिख सकते हो कि जब अम्ल धातु के साथ क्रिया करता है तो लवण एवं हाइड्रोजन गैस बनती है। ये थोड़ी सी भाषा भी आप यदि चाहें तो लिख सकते हैं, अपने नोट्स में सजा के अच्छे से लिख सकते हो।
तो अब इसके बाद हम लोग जो है हेडिंग डालेंगे क्षार की धातु, क्षारक की धातु के साथ क्रिया। तो इसमें हम एक बार फिर से परखनली लेंगे और इसे स्टैंड से बांध देंगे। इसके बाद इस परखनली में दो नली हम लगाते हैं, एक अम्ल भरने, ये सॉरी, एक क्षारक भरने के लिए और एक हाइड्रोजन गैस निकलने के लिए। बाकी ये पूरा बंद कर देते हैं। तो यहाँ से हम भरेंगे अम्ल, इसको थोड़ा चौड़ा सिरा कर देते हैं ताकि यहाँ पे अम्ल डालने में आसानी हो। और ये अम्ल यहाँ से आएगा। तो अम्ल मैं बोल रहा हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, क्षारक है ये, तो इस बार क्षारक डालेंगे, अम्ल तो हम लोग पढ़ चुके हैं। चलिए अब यहाँ पे जो है ये देखो, ये ऐसे जाएगा हाइड्रोजन गैस, तो इसको आगे बढ़ा देते हैं। तो हाथ से ही मैंने बढ़ा दी है आगे, आप स्केल का इस्तेमाल कर लेना, ठीक है। तो इसे हम साबुन के पानी में या कुछ में भी डुबा देंगे यहाँ पे। तो साबुन का पानी ही यहाँ पे लेना है, कुछ भी नहीं ले लेना। तो ये देखो, ये साबुन का पानी पहले ही जैसा चित्र है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो ये पहले ही जैसा चित्र आपको बना लेना है, ठीक है। यहाँ पे साबुन का पानी, यहाँ पे आप लिख देना साबुन का पानी, ठीक है। तो अब इसमें हम क्षार लेंगे, कोई भी क्षार हम ले सकते हैं, तो भर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक क्षारक लिया है NaOH, जिसे आप लोग यहाँ पे कास्टिक सोडा के नाम से भी जानते हैं या सोडियम हाइड्रोक्साइड भी इसे बोलते हैं, ठीक है। आप लिख लेना नोट्स में। और धातु कौन सी लेंगे, तो जिंक ही ले लेते हैं। तो यहाँ पे जिंक धातु के टुकड़े लेते हैं ताकि समानता बनी रहे और समझ में भी आ जाए कि अम्ल और क्षार में क्या अंतर है, यहाँ पे धातु के साथ वो कैसे रिएक्ट कर जाते हैं। तो हमने ले लिया। अब ध्यान से समझो इसमें, तो बेसिक जो टर्म है पहले उसको समझते हैं कि जब क्षार जो है जैसे कि NaOH, अब ये करेगा जिंक धातु के साथ में क्रिया, तो भी हाइड्रोजन गैस ही बनाता है और लवण बनाता है, ठीक है। तो आप हिंदी में भी लिख सकते हो, हाइड्रोजन गैस बनाएगा और लवण बनाएगा। तो लवण कौन सा बनेगा उसके लिए बैलेंस देखना पड़ेगा। यहाँ पे दो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन गैस तो बनेगी ही बनेगी, तो दो एच टू लिख दिया। यहाँ पे एक ही एच है तो दो का गुणा कर दो, दो एच हो गया। तो अब देखो एच दो हो गया लेकिन एन ए और ओ बचा है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं उसको समझो ध्यान से। सबसे पहले तो एन ए टू हो गया, Na2, ठीक है। फिर इसके बाद जिंक का ऑक्साइड, ये तो इसे हम बोलते हैं, ये एक नया यौगिक बना है जिसे हम बोल सकते हैं सोडियम जिंकेट, बोलते ही हैं सोडियम जिंकेट। ये नोट्स में लिख लेना, ठीक है, सोडियम जिंकेट बोलते हैं। प्रॉपर नोट्स के साथ में हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं कि क्या किससे बनता है। और एक बात और याद रखना कि सभी धातुओं के साथ इस तरीके से हाइड्रोजन गैस बनना या लवण बनना पॉसिबल नहीं होता है। कुछ एक धातुएँ हैं जिसमें जिंक भी शामिल है, तो जिंक के साथ ये पॉसिबल हो जाता है। तो ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्षारक जो है ऐसे रिएक्ट करता है, इसमें भी हाइड्रोजन गैस बनती है। कैसे पता चला हाइड्रोजन है? वही मोमबत्ती वाला प्रयोग। यहाँ पे वायु के बुलबुले बनेंगे साबुन के पानी में, जिसमें अंदर हाइड्रोजन गैस भरी है, तो मोमबत्ती इनके पास में ले जाओगे, जलती हुई मोमबत्ती, तो पट पट की आवाज़ के साथ ये जलते हैं। तो इसलिए यहाँ पे हमें पता चल जाता है कि ये जो है हाइड्रोजन गैस है। तो चित्र बना के ये रिएक्शन ज़रूर लिख लेना, और क्योंकि समझने के बाद जब आप लिखते हो ना तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा इम्प्रूव हो जाता है कि हाँ ये चीज़ हम कर पाएंगे। तो ये थी कंप्लीट जो है अम्ल और क्षारक के साथ। तो इसका चित्र बना के ये वाली रिएक्शन आप लिख सकते हो, और भी जितने प्रकार के क्षारक हैं आप उनके साथ भी रिएक्शन कर सकते हो, लेकिन आपके सिलेबस में इतना ही है। फिर भी मैंने अम्ल के लिए तो बहुत सारे एग्जाम्पल दे दिए हैं, क्योंकि हमारा उद्देश्य यहाँ पे थोड़ा सा नॉलेज भी इंक्रीज करना है नोट्स बनाने के साथ साथ। तो ये आप अच्छे से नोट कर लेना। अम्ल का तो मैंने दिखा ही दिया है, रिएक्शन भी दिखा ही दी है, ये वाला जो क्षार है ये भी। और पीडीएफ नोट्स चाहिए यदि आपको तो टेलीग्राम जो है उसे ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, या फिर चैनल के अबाउट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पे लिंक डली हुई है, टेलीग्राम पर क्लिक करोगे पहुँच जाओगे, ठीक है। तो चलिए अब इसके बाद हम लोग पांचवा क्वेश्चन करते हैं। Thank you.